Hello and welcome to Telly Express, your one stop destination for all entertainment news. दोस्तों, सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है से जुड़ा हुआ एक बहुत बड़ा अपडेट हम आपको आज के इस वीडियो में देने वाले हैं। जी हाँ, अपने बेटे के प्यार में इस कदर मंजरी पागल हो चुकी है कि वो सब कुछ भूल गई, वो सब कुछ दाव पे लगाने को तैयार है। मंजरी ने अपने बेटे के खिलाफ ही एक बहुत बड़ा झूठा केस कर दिया। एक बहुत बड़े फ्रॉड में अपने सगे बेटे Abhimanyu को मंजरी ने फंसा दिया, सिर्फ इसलिए ताकि उसका बेटा अक्षरा से शादी ना करे। बिल्कुल सही सुना दोस्तों आपने, यहाँ पे एक बहुत बड़ा गेम खेला है मंजरी ने Abhimanyu के साथ। ऐसा करते वक्त उसके हाथ कांपे, उसका दिल बहुत उसे रोकने की कोशिश करता रहा, लेकिन मंजरी के सर पे सिर्फ एक ही धुन सवार थी कि वो किसी भी तरीके से अपने बेटे को अक्षरा की होने नहीं देना चाहती। वो नहीं चाहती कि उसका बेटा अक्षरा से शादी करे या उसके होने वाले बच्चे की जिम्मेदारी उठाए। ऐसा क्या किया मंजरी ने और किस केस में फंसा दिया अपने सगे बेटे को, बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से करें और बेल नोटिफिकेशन को दबाना आप बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है कि अपकमिंग एपिसोड्स में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि पार्थ की मदद से जो मंजरी है वो अपने बेटे को झूठे money laundering के केस में फंसा देती है। जी हाँ, मंजरी एक 15 crore का चेक बनाती है और पार्थ को कहती है कि किसी भी तरीके से इसे एक स्कैम की तरह दिखा और सारा पैसा Abhimanyu के अकाउंट में डाल दे। पार्थ कहता है कि आप ये सब क्यों कर रही हैं, किस लिए, क्या मिलेगा आपको? तब यहाँ पे मंजरी उसके आगे हाथ जोड़ती है और कहती है कि माँ अपनी ममता में विवश होकर कुछ भी कर सकती है, मैं अपने बेटे को बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती हूँ। मंजरी ये तक कह देती है कि पार्थ तू मेरा बस ये काम कर दे, उसके बाद तुझे जो कुछ चाहिए होगा मैं तुझे सब दूंगी। और पार्थ कहता है कि सोच लीजिए, आप बाद में मुकरिएगा मत। और यहाँ पे जुबान दे देती है मंजरी पार्थ को कि वो बाद में जो भी मांगेगा वो देगी। अब एक तरफ कोर्ट मैरिज हो रही है अक्षरा और Abhimanyu की, तभी कोर्ट में पहुंचती है पुलिस और Abhimanyu को गिरफ्तार करती है। ये कहती है कि आपका बेटा money laundering के केस में फ्रॉड करते हुए पकड़ा गया है और हमारे पास सबूत है। कहानी में आने वाला ये नया twist आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी ना भूलें।